हेलो गाइस तो इस पार्ट की शुरुआत में हम देखते हैं कि एक बंदा पीछे से मुयांग के ऊपर अटैक करने ही वाला था कि तब तक वो बच जाता है, लेकिन तभी भी उसके हाथ पे चोट लग जाती है और वो आदमी और कोई नहीं बल्कि कोंगजू के फादर थे और वो मुयांग से कहते हैं कि आखिर वो कौन होता है जिसने मेरे बेटे को इतनी बुरी तरह मारा और इसका कर्जा तो उसे चुकाना ही होगा। और फिर तभी यूजी और उसका सर्वेंट आकर कोंगजू को देखने लगते हैं और इसी मौके का फायदा उठाते हुए कोंगजू के फादर मुयांग के ऊपर अटैक करते थे। इससे पहले कि उसे चोट लगती वहाँ पर जनरल आ जाते हैं जो कि अपनी पावर से कोंगजू के फादर को दूर गिरा देते हैं और अब कोंगजू के फादर जनरल से पूछते हैं कि आखिर वो कौन है और वो बीच में क्यों पड़ रहा है, जिस पर जनरल बताते हैं कि कोई भी हो लेकिन मुयांग हमारे साथ आया है और तुम उसे हाथ नहीं लगा सकते हो। जिस पर कोंगसू के फादर कहते हैं कि तुम बीच में ना ही पड़ो तो अच्छा रहेगा, इस लड़के ने आकर यहाँ पर मारपीट करते हुए सारा सामान तोड़ दिया और मेरे बेटे को भी मारा, क्या इससे सजा नहीं मिलनी चाहिए। और अब उन दोनों के बीच में फाइट होने लगती है जहाँ पर हम देखते हैं कि जनरल कोंगसू के फादर को लात मार देते हैं, जिसके बाद वो पीछे जाकर गिरते हैं और अब उसके फादर को और भी ज्यादा गुस्सा आ चुकी थी और वो कहता है कि तुम बीच में ना ही पड़ो वही अच्छा रहेगा क्योंकि ये मैटर हम दोनों के बीच का है और सब जानते हैं कि मुयांग ने यहाँ पर आकर फाइट करी थी। दूसरी तरफ हम यूजी की दासी को देखते हैं जो कि उसे बताती कि भले कुछ भी हो ये जगह कोंगसू के फादर की है इसलिए हम उसे नहीं रोक सकते हैं। और दूसरी तरफ हम कोंगसू के फादर को देखते हैं जो कि कहता है कि इसकी कंप्लेन मैं जाकर जरूर करूंगा और तुमने भी उसका साथ दिया है तो तुम सबके सब इसके बीच में पिसोगे। अब जिस पर मुयांग सामने आता है कहता है कि हाँ गलती मेरी है, मैं इन सबको नहीं जानता हूँ। और मुयांग को ऐसा करता देख प्रिंसेस वहाँ पर रोने लगती है और सोचती है कि अब मुझे कुछ करना होगा। और अब वो सबको चिल्लाते हुए कहती है कि कोंगसू बहुत ज़्यादा बेकार है, उसने मुझे छेड़ने की कोशिश करी, इवन कि वो मुझे बहुत बेकार नज़रों से देख रहा था, इसका मतलब साफ है कि वो मुझे छेड़ रहा था। अब जिस पर कोंगसू के फादर कहते हैं कि तुम कैसी बातें कर रही हो। और अब यूजी की दासी उसे समझाती कि वो ये सब कुछ क्यों कर रही है, इससे तो उसके ऊपर भी दाग लगेगा और लोग क्या सोचेंगे उसके बारे में। जिस पर यूजी कहते कि मैं कुछ नहीं जानती हूँ, तुम चुपचाप मेरा साथ दो। और अब वो वहाँ पर और भी ज्यादा ड्रामा करने लगती है और कहती है कि इसकी कंप्लेन जाकर मैं जरूर करूंगी। यहाँ पर कोंगसू के फादर पहले उसकी बातों पे बिलीव नहीं करते हैं लेकिन उसे अपने बेटे में भी बिल्कुल विश्वास नहीं था। और अब यहाँ पर उसकी दासी भी उसका साथ देती है और कहती है कि हमारी प्रिंसेस बचपन से ही ऐसी है और इस बारे में अगर उसके ग्रैंडफादर को पता चला तो वो तुम्हारी फैमिली को डिस्ट्रॉय कर देंगे। उसकी बातों को सुनकर कोंगसू के फादर डर जाते हैं और अब वो अपने बेटे को घर ले जाने को कहते हैं और खुद भी वहाँ से चले जाते हैं। उनके वहाँ से चले जाने के बाद यूजी मुयांग के पास आती है और कहती है कि लगता है तुम्हारा कर्जा माफ हो गया, जिस पर मुयांग कहता है कि थैंक्स, तुमने मेरी हेल्प करी और अगर शायद तुम यहाँ नहीं होती वो मेरे ऊपर कंप्लेन भी कर सकते थे। अब प्रिंसेस कहती कि हाँ बात तो सही है पर अब एक कर्जा तुम्हारे ऊपर बढ़ चुका है, यानी कि तुम्हें मुझे कर्जा चुकाना होगा। जिस पर मुयांग कहता है कि क्या तुम्हें और कहानियाँ सुननी है, तो यूजी उससे कहते कि हाँ अगर तुम सुनाना चाहो तो। और अब वो उसके हाथ को पकड़ती है और उसे फिर से डॉगी पोज में खड़ा कर देती है। इसको देखकर मुयांग को बहुत ज़्यादा शर्म आ रही थी और अब यूजी उसके सर पे हाथ रखती है और कहती है कि सच में तुम बहुत क्यूट हो और बिल्कुल एक पपी टाइप के लगते हो, जिस पर मुयांग उसके सर से हाथ हटाता है और कहता है कि नहीं, मैं किसी का पेट नहीं बन सकता हूँ। और अब यहाँ पर यूजी को सोचने लगती है। दूसरी तरफ हमें यूजी की दासी दिखाई देती है जो कि बहुत ज़्यादा डरी हुई थी क्योंकि उसने यूजी की मदद करी इतना बड़ा ड्रामा करने में। जनरल उसे समझाने की कोशिश करते हैं कि ये सब कुछ किसी को भी नहीं पता चलेगा, हम नहीं बताएंगे। और अब मुयांग भी बात पलट देता है और यूजी से कहता है कि तुम जाकर अपने दासी को क्यों नहीं देखती हो, उसे क्या हुआ है। और अब यूजी कहती है कि वो ठीक हो जाएगी, रहने दो। और इसी के साथ हमें सुबह का सीन भी दिखाया जाता है जहाँ पर वो योंग सिटी में आ चुके थे। वहाँ पर पहुंचकर यूजी मुयांग से कहती है कि प्लीज़ क्या तुम हमारे साथ रहना पसंद करोगे, जिस पर मुयांग कहता है कि पर क्यों, मैं यहाँ पर क्या करूँगा। तो यूजी उससे कहती है कि तुम मुझे कहानियाँ सुनाना, तुम्हारे चले जाने के बाद शायद मैं बहुत ज़्यादा बोर होने लगूँ तो। और इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है दूसरी तरफ कोंगसू के ऊपर, जो कि एक लड़के को इन सारी बातों के बारे में बता रहा होता है। और वो लड़का कहता है कि चाहे जो भी हो पर वो लड़की प्रिंसेस है और उसका बैकग्राउंड भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, हमें नहीं लगता हम उसे हरा पाएंगे। अच्छा यही होगा कि तुम उनसे दूर ही रहो और तब तक कोई भी कदम मत उठाना जब तक मैं परमिशन ना दे दूँ। और अब उस आदमी के जाने के बाद हम देखते हैं कि शुआन क्विंग कोंगसू को एक आइडिया देती है और उसके कान में कहती है कि प्रिंसेस ने जो भी कहा है तुम उसका फायदा उठा सकते हो। और अब उसकी बातों को कोंगसू भी समझ जाता है। इसके बाद हम मुयांग को देखते हैं जिसने कि अपनी स्टोरी वाली दुकान खोली हुई थी और उसी के सामने बहुत सारे लोग और प्रिंसेस भी बैठी हुई थी। लोग आपस में बातें कर रहे होते हैं कि आखिर ये सब कुछ क्या है, प्रिंसेस इसकी बातों को क्यों सुन रही है। यूजी की दासी लोगों की बातों को सुनकर उसे बताती है कि हमारे बारे में लोग बातें कर रहे हैं कि आप यहाँ पर क्या कर रही है। तो यूजी कहती है कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। और अब वो एक पेपर में कुछ लिखने लगती है और फिर अपने सर्वेंट को देखकर उसे एक रस्सी में बांधवा देती है। इसी के बाद उसकी तरह सारे लोग इसी काम को करते हैं और इसका मतलब ये था कि वो सबके सब अपनी कमेंट्स को लिख रहे थे मुयांग की स्टोरी पे ऊपर। और वेल इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर ही एंड हो जाता है और उम्मीद है कि इसका नेक्स्ट पार्ट भी जल्द से जल्द आ जाए। तब तक के लिए बाय।